हलो दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ डिप्स हिंदी में आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही महत्वपून टॉपिक लेके आई हूँ आज मैं आपको बताने वाली हूँ दातों में लगे हुए कीडे गंदिगी से मिंटों में छुटकारा पाए आईए जानते हैं इसके बारे में आज मैं एक ऐसे समस्या के बारे में बात करूंगी जिससे लगभग बहुत सारे लोग ग्रसित है पहले ये समस्या या तो बचपन में या तो बुढ़ाबे में होती थी जब आपकी एज 50 साल से उपर होती थी तो ये प्रॉब्लम होना नेचुरल सा था लेकिन आज की लाइफ में यही प्रॉब्लम आपको टीनेजर्स के अंदर भी देखने को मिलता है और 25 से 30 साल के उम् और उनमें कीडा लगना और उस वज़े से हमारे दातों का जल्द ही टूट कर बाहर निकल जाना आपने अकसर देखा होगा तीन या चार सदी पहले के जो लोग हैं या आपने सुना होगा कि ये जो दातों के गिरने की प्रॉब्लम होती थी ये बुढ़ापी की स्टेज मे जाकर होती थी लेकिन कुछ सदियों से ये प्रॉब्लम बहुत तेजी के साथ सबीसाथ पैदा हो रही है इसके कई सारे रीजन हैं पहला रीजन है कि जबसे टब्क प्रोडक्स का इस्तमाल किया जा रहा है उसी वक्त से जादा तर लोगों को दातों की प्रॉब्लम हो रही उसके वज़े से भी उसका सीधा सीधा effect हमारे दातों पर होता है और हमारे दान गलना शुरू हो जाते है और उसके बार वो धीरे धीरे उनमें कीड़े लगना शुरू हो जाते है और फिर दान गिर कर बाहर हो जाते है तीसरा जो main reason है दातों का खराब होने का कि proper तरीके से अपने दाटों की सफाइ़ ना कर पाना क्योंकि आजकल खाने पीने की वज़ से और जाधतर लोग कोई न कोई आदमी किसी न किसी फ़ॉम में tobacco products इस्तेमाल करता ही है maximum लोग tobacco products इस्तेमाल करते है चाहे वो पान खाई गुट का खाय या बीडी सिग्रेट या हुक का पीए किसी नकिसी फर्म में चबको प्रॉडक्स का इस्तमाल होता है और इसका सीधा-सीधा असर हमारे दातों पर होता है प्रॉपर सफाई ना होने के वज़े से जो खाना खाने के बाद कुछ रहसे हमारे दातों में चिपके रह जाते हैं मीठी चीजों के सेवन करने के बाद आपको ब्रस कर लेना चाहिए क्योंकि कुछ रहसे आपके दातों में फसे रह जाते हैं या फिर टबको प्रोडक्स इस्तमाल करने के बाद भी आपको ये समस्या हो सकती है कुछ बातों का ध्यान रखने से आप इन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं अगर आपके दातों में दर्ध होती है या कीडा लग चुका है और कीडा लगने से आपके दात खराब होते जा रहे हैं पीला पन आपके दातों में बढ़ता जा रहा है तो आज मैं आपको एक ऐसा नुसका बताने वाली हूँ और उसका यूज करने के बाद आप अपने दात के कीड़े को बाहर कर सकते हैं और आपके दाथ परफेक्ट हो जाएंगे सबसे पहले अगर आपके दाथो में दर्द हो रहा है तो सबसे पहले आप पानी को गुल्गुना करके उसमें आधा जमच नमक मिला लें और उस नमक के पानी से आप कुल्ला करें इसके बाद उस पान लॉंग को बारिक करके पीस लें उसके बाद उस पॉडर को आप दांत के जहां पे कीड़ा लगा है वहां रख दें और उसे दबा के अंदर रख दें इसके बाद आपके मुझे जो पानी आएगा उसे बाहर ना निकाले उसे पांच से साथ मिनट के लिए वैसे ही दबाए र के थुरू बाहर निकलाएगा अगर आप यह प्रोसेस नहीं कर सकते हैं तो आप लॉंग का तेल जो की मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा ले सकते हैं इसके बाद लॉंग के तेल को रूई की सहायता से भीगो कर अपने दातों में लगा कर रखे कुछ दिर नमक या फिट्करी का भी आप इस्तमाल कर सकते हैं सेंधा नमक को बारी करकर पीच लें इसके वाद आदा चमच्व सेंधा नमक पाउडर को आदा चमच सर्सों के देल में मिक्स कर लें और उस पेस्ट को अपने दातों पर आहिस्था आहिस्था मलें यह प्रोसेस आप हप आपके दातों को सफेद भी बनाएगा अगर आपको ज्यादा पीन हो रहा है तो सबसे पहले नमक के पानी से कुल्ला कर ले इसके बाद इन दोनों में से किसी एक नुस्के का स्तमाल कर सकते हैं इसके अलावा ध्यान रहे कि ब्रश का परियोग करने से पहले उसे गुंगोने पानी से जरूर धोए आपने अकसर देखा होगा कि ब्रश को बाहर ही छोड़ देते हैं और उसमें कुछ गंदिगी भी जमा हो जाती है क्योंकि धूल मिट्टी आती ही रहती है इसलिए आप सुबह खरते हैं वैसा ही अगर हम की समय दो यह हमारे लिए ज़्यादा फाइधे अधी होता है पूरे से March कर लेख जासे और घommar करते हैं वो सब्चकर राट को सोने से पहले अगर таких हो जाती हैं ब्रेश करने के ये कम से कम दो से पांच मिनिट का समय जरूर लगाए फॉमलिटी के लिए एक मिनिट के अंदर ही ब्रश कर लेते हैं इसे दातों की सफाई नहीं हो पाती और हमेशा सॉफ्ट ब्रस का ही परियोग करें ज्यादा तेजी से ब्रस करने से हमारे मसूरों की नसे कमजोर हो जाती है जिसकी वज़े से दातों का तोटने और छडने जैसी प्रॉब्लम भी आ जाती है मीठी चीजों का सेवन कम से कम करें मीठी चीजों का सेवन करने के बाद तुरंत ही कुल्ला ना करें कुछ तेर बाद ही कुल्ला करें क्योंकि ऐसा करने से ठंडा बन आपके दातों में मैसूस होता है जिससे दात कमचोर हो जाता है लेकिन कुल्ला करना बहुत ही ज़रूरी है इसलिए मिठाई खाने के कुछ तेर बाद आप कुल्ला कर सकते हैं क्योंकि मीठी चीजों से हमारे म की अंदर कि वैक्टिरिया उस मीठे कण को निगल कर ऐसीट करते हैं और उसी से फिर कीड़ा बनता है इसलिए किसे भी मीठे चीज को खाने के बाद आप कम से कम पांच या दस मिनट बाद कुला जरूर करें लेकिन तुरंत ना करें जब आप खाना खाएं तो खाना खाने में सालिड का इस्तमाल यानि सलात जरूर करें और इसमें कच्छे प्याज का सेवन जरूर करना चाहिए इसे मुँगी जो घंदुए वैक्टिरियास होते हैं वह खत्म हो जाते हैं और हमारे दातों में कीड़े लगने की जो समस्या है वो भी बहुत कम हो जाती है, हो सके तो ब्रश की जगा आप नीम के दातवन का भी इस्तिमाल कर सकते हैं, नीम का दत्वन एक बहुत ही नेचुरल तरीका है हमारे दातों को साफ करने का और ब्रश के थुरू जो भी वैक्टिरियास हमारे दातों में रह जाते हैं या मुँ में रह जाते हैं नीम के दत्वन के थुरू ये सारे निकल जाते हैं गुटका पान-मसाला या किसी अगर आप चबयकौ्टर्ट्त यूज करते हैं दो आप उनका सेवन कम से कम करें, यह फिर ना करें अगे अगर आप उनका सेवन करते हैं, तो आप रात में ब्रश जरूर करके सोें अगर आप इनको follow करेंगे तो आपको कभी भी दातों की समस्या नहीं होगी उम्मिद करती हूं दोस्तों के आपको हमारी ये वीडियों पसंद आई होगी seeds अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं čin में और साथ बात्बोर हें कामेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल हेल्थ रिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ मैं हाऊंगी रोजाना नए नए घरे लूप चारों के साथ जिससे आप अपने परेशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लि